लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष व जमुई सांसद चिराग पासवान ने नीतीश कुमार पर सीधा हमला बोला है। चिराग पासवान जैसे ही उधर महागठबंधन से जीतन राम मांझी की पार्टी Santosh Suman उनके बेटे जो बिहार सरकार में मंत्री थे, जैसे ही महागठबंधन का दामन छोड़ एनडीए में गए, अब देखिए इधर चिराग पासवान नीतीश कुमार पर सीधा प्रहार करते हुए दिखाई दिए। बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं। देखिए, एक तरफ चिराग पासवान का कहना है कि नीतीश कुमार विपक्षी दलों को एकजुट करने में लगे हैं, लेकिन जो उनके साथ हैं वही अब भाग रहे हैं और बाहर के लोगों को पकड़ने चले हैं, लेकिन जो उनके साथ हैं वही उनका साथ नहीं दे रहे हैं। नीतीश कुमार जी बिहार के जो नीतीश कुमार यानी कि महागठबंधन के बाहर के जो लोग हैं वो लोग कह रहे हैं कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने चले हैं, जो बिहार को ठीक से मुख्यमंत्री बनने के बाद नहीं चला सके वो देश को चलाएंगे। देखिए, सब कुछ साफ है। 2024 का सामने चुनाव है। नीतीश कुमार सभी विपक्षी दलों को एकजुट करने में लगे हैं और इधर जब खबर सामने आई नीतीश कुमार महागठबंधन का जो हिस्सा थे Santosh Suman जो बिहार सरकार में मंत्री भी थे, उन्होंने अब महागठबंधन का दामन छोड़ दिया है और अब एनडीए के साथ चलेंगे। देखिए, सब कुछ सीधा अब दिखाई दे रहा है कि बिहार में किस तरह सियासी अब भूचाल आना शुरू हो गया है, जब सामने 2024 के चुनाव है और ऐसे में अब बड़ी सियासी बयानबाजी के साथ ही सब कुछ साफ होना दिख रहा है कि देखिए किस तरह से 2024 में महाघमासान देखने को मिलेगा बिहार की राजनीति में। अब तक जो नहीं हुआ है वो अब होगा 2024 में। देखिए, इस बार की जो चुनाव है आमने सामने की लड़ाई होगी और 2024 में एक तरफ भाजपा भी पूरी जोर से चुनाव लड़ रही है और चुनाव लड़ेगी, अभी से ही कमर कस ली है, क्योंकि 2024 में नारा भी लग रहा है कि तीसरी बार मोदी सरकार। क्या सच में तीसरी बार मोदी सरकार बनेगा? इधर नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने का जरूर सपना देख रहे हैं और सभी विपक्षी दलों को एकजुट करने में लगे हैं। पटना में 23 तारीख को बड़ी बैठक बुलाई गई है।
जिसमें सभी विपक्षी दलों यानी कि एनडीए में जो पार्टी है उनको छोड़कर बाकी सभी लोगों को एकजुट करने में नीतीश कुमार लगे हैं, ताकि नीतीश कुमार एक साथ बैठकर बात विचार किया जाए कि किस तरह से भाजपा को रोका जाए, भाजपा को केंद्र से हटाया जाए, इसी पर चर्चा होगा। लेकिन एक तरफ चिराग पासवान जिस तरह कल हमलावर दिखे वो भी हम आपको बताएं। लगातार एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं। Bihar Ek Soch पर बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।